असलाम अलेकुम डियर स्टुजेंट्स मैं हूँ मुबारिक सदीक आज के इस नई वीडियो लेक्चर के साथ आज का जो मारा टापिक है बहुत इंपर्टन टापिक है टाइपस आफ सौफ़ियर सफ़ियर की टाइपस क्या होती हैं सफ़ियर आज डिवाइड इंटो टू में केटगरीज सफ़ियर बेसिकली दो में टाइपस में केटगराईज किया गया है फर्दर उनकी आगे टाइपस है नमबर वन पे आपके पास है system software नमबर टू पे application software वन बाई वन हम दोनो types को discuss करते है system software क्या होता है system software are set of programs that operate and control the computer यनि के system software जो है ये set of programs होता है set of programs क्या है जो किसी भी programming language में code लिखे जाते हैं प्रोग्राम लिखे जाते हैं computer को instruction दी जाती है वो instructions को combine किया जाता है इस तरह बहुत सारे programs को combine किया जाता है set of programs तो उसमें वो आगे software को develop किया जाता है तो आब system software जो है वो set of programs set of instructions लेकिन कोम से instruction वो instruction काम क्या करती है that operate and control the computer यनि के ये वो प्रोग्राम होते हैं वो साफ़ायर्ज होते हैं जो computer system को computer hardware को operate भी करते हैं और उसकी functionality को control भी करते हैं फरदेर इसके आगे कुछ points हैं इनको भी देखते हैं के system software और क्या-क्या working perform करते हैं इट स्पोर्ट्स दी डिवलिप्मेंट आफ अदर अप्लिकेशन साफ्वियर यहीं कि जितने भी अप्लिकेशन साफ्वियर्स हैं उनके डिवलिप्मेंट में स्पोर्ट्स यहीं उसमें मदद फराम करते हैं क्योंकि अप्लिकेशन साफ्वियर्स जो हैं वो भी computer के उपर develop किये जाते हैं Computer system के उपर बनाए जाते हैं तो उसकी development में helpful होते हैं स्पोर्ट फुल होते हैं It supports the execution of application software जितने भी application software डिजाइन किये जाते हैं उनको computer के उपर run किया जाते है जब computer पर run किया जाएगा तो उसमें system software ही उनको support करेगा उनकी execution में, उनकी running में monitor the efficient use of various hardware resources इसके साथ monitoring का काम कर रहा होता है यानि के निगरानी का काम कर रहा होता है जितने भी hardware की resources हैं hardware resources क्या होती हैं? के keyboard, mouse, printer, scanner, कोई भी device जो computer का हिस्सा है, computer के साथ operate होगी वो hardware resource किलाएगी अब उनको efficient way में monitor करता है, उनकी निगरानी करता है जो जो work जिस जिस device का होगा उससे वो working पर फार्म करवाएगा system software communication with and control the operation of peripheral devices communicate करवाता है control करता है जितने भी peripheral devices हैं उनके operation को यानि के peripheral devices वो devices जो computer के साथ अलग से connect की गई होती हैं like printer, keyboard, hard disk, scanner बहुत सारी devices हैं जो computer के साथ attach की गई होती हैं उनको check भी करता है उनकी आपस में computer के साथ एक दूसरी device को दूसरी device के साथ communicate भी करवाता है और एक अच्छे way में काम करवाता है कुछ examples हैं इसकी कुछ types है system software की जिन में number one पे operating system, number two पे device driver, number three पे utility software, number four पे language processor इंशालला नेक्स्ट वीडियो में इन चारो टाइपस को भी further discuss की करेंगे इंशालला नेक्स्ट नमारे पास जो type है software की application software है application software क्या होता है application software is a type of software that can be used for a variety of tasks for end user application software, software की type है जो variety of tasks perform करती है end user के लिए अब variety of tasks या end user ये दो चीज़े क्या है इसमें end user तो वो होता है जो computer system को इस्तेमाल कर रहा होता है जैसा के मैं computer को use कर रहा हूँ तो मैं end user के लाँगा आप computer को इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप end user के लाएंगे variety of tasks mean के ये single piece of application software जो है वो कोई एक खास particular काम नहीं कर रहा होता बलके वो मुखतलिफ points पे मुखतलिफ task perform कर रहा होता है जिस तरह से आप किसी सकूल के अंदर Microsoft Word को देखें तो वो assignments के लिए use हो रहा होता है किसी bank के अंदर देखें तो वहाँ पे invices के लिए और बहुत सरी काम के लिए use हो रहा होता है कहता है ये अप्लिकेशन साफवियर किसी खास किसी limited function के लिए किसी particular काम के लिए नहीं बनाया गया होता बलके एक ही साफवियर मुखतलिफ जगा पे मुखतलिफ task perform करवाने के लिए इस्तमाल किया जा रहा होता है इट helps to solve problem in real world यानि real world के अंदर जो problems है उनको solve करने के लिए ये helpful होता है उसके लिए use किया जाता है जिस तरह for example अगर आप कोई काम pen से register के उपर करते है उसमें कोई mistake हो जाए उसको erase करना काफी مشکل हो जाता है वही काम अगर आप typing करके computer के उपर करते है Microsoft Word के अंदर करते है तो उसमें कोई mistake आ जाए तो उसको erase करना change करना edit करना बहुत असान हो जाता है यानि के real world के जो बहुत सारे problems है उनको solve कर रहा होता है उसमें helpful होता है इसकी कुछ examples है जिस तरह से accounting software है banks के अंदर use हो रहा होता है और बहुत सारी financial जो transactions हो रही होती है business के purpose में इस्तमाल हो रहा होता है graphic software है जो graphical work perform करने के लिए इस्तमाल किया जा रहा होता है इस तरह databases है जो records की keeping के लिए use हो रहे होते है ये सब के सब application software की example में आते है इसकी दो types है main जिनमें number one पे journal purpose application software और number two पे special purpose application software ये दो इसकी main type है फर्दर इनको इनको इन्शाला next अगली वीडियो में discuss करेंगे